Welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज हम चैप्टर वन के थर्ड पार्ट को डिस्कस करेंगे, जिसमें लीग और राउंड रॉबिन टूर्नामेंट के बारे में हम डिस्कस करेंगे। लास्ट जो हमारा पार्ट था उसमें हमने टाइप्स ऑफ टूर्नामेंट में नॉकआउट डिस्कस किया था, जिसमें सीडिंग और बाय था। अब हम लीग और राउंड रॉबिन टूर्नामेंट, ये क्या होता है? In this each contestant meets all other contestant in turn. इसमें आपके दो टाइप आते हैं, एक स्टेयरकेस मेथड होता है और एक आपका साइक्लिक मेथड होता है। तो इसमें मेनली इसका मीनिंग ये है कि आपके जो राउंड्स होते हैं वो सारे प्लेयर जो हैं वो एक दूसरे के साथ एक ना एक बार ज़रूर खेलेंगे। जैसे हमारे लीग में होता था कि एक बार आपने खेला, आप आउट हो गए तो अब आप गेम से बाहर। लेकिन राउंड रॉबिन में ये होता है कि अगर आप एक टीम से हार गए तो फिर आप नेक्स्ट टीम से खेलेंगे, नेक्स्ट टीम से अगर जीत गए तो थर्ड टीम से खेलेंगे, थर्ड टीम से हार गए तो फोर्थ टीम से, मतलब जितने प्लेयर होंगे उन सब उन सब में आपस में एक एक बार एक एक मैच होना ही होता है। इसे हम राउंड रॉबिन टूर्नामेंट कहते हैं। ये आपके दो टाइप से होते हैं, single league and double league tournament. Single league मतलब each participant plays with every other participant once, यानी हर एक प्लेयर जो है, हर एक टीम जो है वो दूसरी टीम के साथ एक बार ज़रूर खेलेगी। यानी वन जो है वो एक बार टू के साथ भी खेलेगा, थ्री के साथ भी, फोर के साथ भी, लेकिन एक ही बार खेलेगा पार्टिसिपेंट वंस। और double league tournament if each participant plays with other team twice, यानी जो हमारे टीम्स हैं वो एक दूसरे के साथ एक बार भी खेल सकते हैं, दो बार भी खेल सकते हैं और उससे ज़्यादा बार भी खेल सकते हैं। तो ये हमारा डबल लीग टूर्नामेंट होता है। नेक्स्ट आते हैं हम थर्ड टाइप पे, थर्ड टाइप ऑफ टूर्नामेंट जिसे हम कहते हैं कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट। कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट का मतलब होता है mixture of both knockout and league tournament. एक ऐसा टूर्नामेंट जिसमें हम नॉकआउट भी कराते हैं और लीग भी कराते हैं मैच में, तो हम उस टूर्नामेंट को, उस टाइप ऑफ टूर्नामेंट को कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट कहते हैं। For example knockout cum league tournament देखते हैं हम ऑफ सिक्सटीन टीम। सपोज हमारे पास सिक्सटीन टीम्स हैं और हम उनके बीच मैच करा रहे हैं कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट का, तो कैसे कराएँगे? सपोज सिक्सटीन टीम्स हैं हमारे पास, तो हमने उनको जोन्स में बांट दिया। सिक्सटीन टीम थी तो हमने फोर में, फोर फोर में डिवाइड कर दिया उनको, zone A, B, C and D. अब हमने चार पार्ट, चार टीम्स को एक जोन में रखा, then next four, then next four and then next four. इनके बीच हमने फिक्सचर ड्रॉ करके नॉकआउट टूर्नामेंट करा दिया। इसमें टू निकला विनर, इसमें एट, इसमें ट्वेल्व एंड इसमें थर्टीन। ये हमने करा दिया स्टेट लेवल पर। अब नेक्स्ट में हमने क्या किया कि ये जो हमारे विनर्स निकले थे इनके बीच हमने कराया लीग टूर्नामेंट से स्टेयर केस मेथड जो हमारा होता है उससे हमने मैच कराया।
विनर्स को निकालने के लिए। तो अब ये क्या हमने किया कि टू जो हमारे विनर्स निकले थे टू एट ट्वेल्व थर्टीन उनके बीच आपस में मैच कराए स्टेयरकेस के फॉर्म में, यानी टू एट के साथ भी खेलेगा टू ट्वेल्व के साथ भी टू थर्टीन के साथ। फिर टू बाहर निकल जाएगा एट ट्वेल्व के साथ एट थर्टीन के साथ। फिर एट बाहर निकल जाएगा एंड फाइनली ट्वेल्व थर्टीन के साथ। यानी हर एक जो विनर्स थे, उन्होंने आपस में एक एक के साथ एक एक बार मैच ज़रूर खेला। तो अगर हम इसमें देखें तो ये कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट हमारा बना, जिसमें हमने नॉकआउट को भी इंक्लूड किया और लीग को भी इंक्लूड किया। So this this is combination tournament इसके होते हैं four types knockout cum knockout tournament league cum league tournament league out cum league tournament और लीग कम नॉकआउट टूर्नामेंट ये फोर टाइप्स होते हैं इसकी, इनका मैच कैसे होता है? जैसे ये एग्जांपल मैंने आपको समझाया कि आधा मैच किसी एक मेथड से, आधा मैच दूसरे मेथड से तो वो आपका कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट हो गया। देन आते हैं हम नेक्स्ट चैलेंज टूर्नामेंट जो कि आपके कोर्स में इंक्लूड नहीं है। सो चैलेंज टूर्नामेंट हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट आते हैं, ये हमारे फोर टाइप्स के टूर्नामेंट हो गए। नॉकआउट टूर्नामेंट लीग लीग और round robin tournament challenge tournament and combination tournament next हम आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे इंट्राम्यूरल इंट्राम्यूरल क्या होता है? The teams come the teams compete within the walls of the institution यानी जो टीम्स मैच आपस में खेलें और वो एक ही इंस्टीट्यूशन के वॉल्स के अंदर हो वो खेल तो वो कहलाता है इंट्राम्यूरल एग्ज़ाम्पल इंटर क्लास और inter house tournament within an institution suppose आपके स्कूल में कोई मैच हो रहा है और उस मैच में आपके अलग अलग जो हाउस होते हैं स्कूल के, उन हाउस के बीच कंपटीशन हो रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे? इंटर स्कूल टूर्नामेंट और वो आपका किसमें आएगा? इंट्राम्यूरल ठीक है? मतलब कि एक ही स्कूल में inter sorry inter inter school tournament नहीं होगा, वो इंटर हाउस टूर्नामेंट यानी हाउस के जितने प्लेयर्स हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ खेल रहे हैं, वो सेम स्कूल से बिलोंग करते हैं तो दैट इज़ इंट्राम्यूरल यानी वो within the walls of the institution next आते हैं हम एक्स्ट्रा म्यूरल पे। एक्स्ट्रा म्यूरल मतलब होता है the activities which are performed outside the walls of the institution और स्कूल अब अगर एक स्कूल की बाउंड्री से बाहर निकल के आप कोई प्ले कर, कोई गेम खेल रहे हैं, कोई कंपटीशन कर रहे हैं तो वो आपका आता है एक्स्ट्रा म्यूरल टाइप्स में। इसमें डिफरेंट स्कूल परफॉर्म टूर्नामेंट यानी दो स्कूलों के बीच कोई कंपटीशन हो तो वो एक्स्ट्रा म्यूरल है, दो कंट्रीज़ के बीच कंपटीशन हो तो एक्स्ट्रा म्यूरल है। और आपका इंट्राम्यूरल कि एक ही स्कूल अपने अपने स्कूल के ही बच्चों में अलग अलग हाउसेस के बीच कंपटीशन करा रहा है तो वो इंट्राम्यूरल। इसमें आपके कीवर्ड्स हैं within the walls of the institution और यहाँ पे आपका कीवर्ड है performed outside the walls of the institution. ये आपको यहाँ पे मेंशन करना ज़रूरी है जब आप इसकी डेफिनेशन लिखें। नेक्स्ट आते हैं हम लास्ट पे लास्ट पार्ट पे अपने स्पेसिफिक sports प्रोग्राम, ये क्या होता है? These are those which are not usually related to competition. The program have various objectives like creating awareness, creating a sense of integration among people and raising, raising funds for charitable organization. अब ये, अ, स्पेसिफिक sports प्रोग्राम का मतलब होता है, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक मतलब किसी एक मेन कारण के लिए, स्पोर्ट्स मतलब स्पोर्ट और प्रोग्राम आपका जो पूरा एक आप प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रहे हो। तो इसका मतलब ये होता है कि जब आप कोई कंपटीशन, कोई स्पोर्ट्स कराते हैं और उसका कॉज, उसका मेन ऑब्जेक्टिव किसी विनर को बाहर निकालना नहीं होता, किसी से चैलेंज करना नहीं होता, बल्कि किसी कॉज के लिए या किसी एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के लिए आप ये स्पोर्ट्स करा रहे हैं, तो वो आपका स्पेसिफिक sports प्रोग्राम होता है। जैसे हम लोग अक्सर देखते हैं कि आपका, अ, रन फॉर रन कराया जाता है, हेल्थ रन कराया जाता है, सफोला वगैरह, अ, जो रनिंग करवा, रनिंग करवाते हैं, जैसे, अ, हार्ट, हार्ट डे के दिन जो रनिंग करवा, करवाई जाती है, तो ये सब आपकी इस टाइप की जो रनिंग होती है ये कॉज के लिए होती है। उसमें कोई फाइनल विनर निकल के नहीं आता, उसमें कोई ऐसा नहीं होता कि फाइनली कौन विनर है या कंपटीशन लेवल कितना है, ये सब कुछ नहीं। हम केवल एक चैरिटेबल पर्पस के लिए वो प्रोग्राम करा रहे हैं या किसी तरीके का फंड हमें इकट्ठा करना है तो उसके लिए हम ये, अ, स्पोर्ट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। तो उस टाइप के स्पोर्ट्स जितने भी इंक्लूड होते हैं वो आपके स्पेसिफिक sports प्रोग्राम में आते हैं। इनके एग्जाम्पल में आपका run for run, health run, run for specific cause, ये सब आता है। मेनली आप हेल्थ रन ज़रूर आपके नोटिस में होगा कि हेल्थ रन कराया जाता है, मैराथन वगैरह कराई जाती है, कोई एक, अ, प्रोडक्ट या कोई एक ब्रांड अपने अंडर में, अंडर में ये स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज कराता है हेल्थ रन के थ्रू, तो वो आपका स्पेसिफिक sports प्रोग्राम्स कहलाते हैं। सो ये हमारा फर्स्ट चैप्टर का थर्ड पार्ट और लास्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। I hope आपको पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेरी किसी भी पार्ट पर है तो उसे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। और रही बात इनके प्रैक्टिकल्स की, तो वो धीरे-धीरे वीडियोस में प्रोवाइड करा रही हूँ। इनसे रिलेटेड जितने भी आपके प्र-, अ, वीडियोस हैं, फिक्चर्स वगैरह हैं, वो सब आप देखें और मेरे चैनल को like, like, subscribe and share करें। Thank you.